हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। कस्तूरबा गांधी रिजल्ट के बारे में बात करेंगे। फाइनली रिजल्ट इनके द्वारा पब्लिश की गई है। काउंसलिंग डेट क्या है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। लेकिन आप लोगों से प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप जिस डिस्ट्रिक्ट से भी इस वीडियो को देख रहे हैं नीचे कमेंट करके अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम जरूर मेंशन करें, ताकि जब भी आपके यहाँ से काउंसलिंग की डेट, रिजल्ट या फिर नई भर्ती आती है तो उसकी सूचना आप तक पहुंचाई जाए। आप लोगों से इतनी उम्मीद है सहयोग की, नीचे कमेंट करके ज़रूर लिखेंगे, इससे आपका भी फ़ायदा है। अगर काउंसलिंग डेट दो दिनों के बाद पता चले, काउंसलिंग तिथि के जाने के बाद या फिर रिजल्ट आने के बाद आप ज्वाइनिंग नहीं कर पाओ तो कितना दुख होगा। इससे आपका भी फ़ायदा होगा और आपके जो राज्य के अभ्यर्थी हैं या फिर अपने आसपास के जो लोग हैं उनका भी फ़ायदा हो जाएगा। तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम ज़रूर लिख दें। तो चलिए आज की जो दुकान है उसे खोली जाए और सारी जानकारी आपको दी जाए। उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, पहली बार चैनल पे आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो रिजल्ट आई है, काउंसलिंग डेट आई है, इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी? हमारे टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं कस्तूरबा गांधी रिजल्ट के बारे में। सबसे पहले मैं यहाँ से दिखा दूँ, मुझे ना थोड़ा सा दुख होता है कि ऐसी चीज़ें क्यों हो रही है। सरकार इतना पैसा ले रही है, इतने पैसे करोड़ों रुपये खर्च कर रही है वेबसाइट पे, लेकिन ये क्वालिटी है पीडीएफ की। और ऑफिशियल वेबसाइट पे इन्होंने पीडीएफ भी नहीं डाली है। मैंने तो इधर उधर से न्यूज़पेपर से कटिंग से निकाल कर ये आपको मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो खैर कोई बात नहीं, चलिए एक एक करके मैं आपको थोड़ा और जूम इन कर देता हूं ताकि आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आए। यहाँ से देख लीजिए, पूर्णकालिक शिक्षिका हिंदी के लिए जो रिक्रूटमेंट आई है, I repeat, Hindi के लिए पचपन दशमलव पाँच शून्य अगर आपका है तो काम बन जाएगा। तिरपन दशमलव छः तीन ओबीसी वाले का कटअप है। और जो वेटिंग लिस्ट के लिए जिनको रखा गया है वो तिरपन दशमलव जीरो नौ और बावन दशमलव छः जीरो। अब बोलोगे ये वेटिंग क्यों? अगर ये जो जिनका मेरिट में नाम आया ये अगर ज्वाइन नहीं करते हैं तो फिर इनको बुलाया जाएगा, काउंसलिंग के लिए यही काम किया जाता है। आगे देखिए, सामाजिक विषय में तिरपन दशमलव तीन छः, fifty three point three six और fifty two point two four S C category के लिए रखा गया है कटअप। सामान्य वर्ग के लिए पचास दशमलव छः छः और एस सी कैटेगरी के लिए अड़तालीस दशमलव शून्य सात। अगर ये भी कटअप आपका है तो प्लीज़ काउंसलिंग में जाइए। हो सकता है कि किसी कारणवश से ये जो मेरिट लिस्ट में आए हुए व्यक्ति हैं नहीं आते हैं तो आपका चयन हो जाएगा। आगे देखते हैं, विज्ञान विषय की चौवन दशमलव तीन चार सामान्य वर्ग के लिए, तिरपन दशमलव नौ आठ ओबीसी वर्ग के लिए, उनचास दशमलव सात चार एससी कैटेगरी के लिए और वेटिंग लिस्ट वाले के लिए तिरपन दशमलव चार सात और ओबीसी के लिए बावन दशमलव सात शून्य और एससी वाले के लिए अड़तालीस दशमलव तीन शून्य इसका कटऑफ है। गणित की बात करें तो सामान्य वर्ग के लिए पचपन दशमलव जीरो छः, ओबीसी वर्ग के लिए चौवन दशमलव पाँच दो, एससी वर्ग के लिए जो है वो है बावन दशमलव छः पाँच और जो वेटिंग लिस्ट वाले हैं सामान्य वर्ग के छात्र तिरपन दशमलव छः नौ, ओबीसी वाले जो वेटिंग लिस्ट में है वो तिरपन दशमलव छः छः। आगे देखिए उनचास दशमलव चार नौ जो है एससी कैटेगरी के लिए है। बात करते हैं अंग्रेजी की तो इक्यावन दशमलव आठ दो सामान्य वर्ग, इक्यावन दशमलव एक छः अंग्रेजी के लिए, पचास दशमलव तीन तीन एससी कैटेगरी के लिए, पचास दशमलव तीन छः सामान्य वर्ग के लिए, उनचास दशमलव सात सात ओबीसी के लिए, पैंतालीस दशमलव सात एक एससी वर्ग के लिए है। इसी तरह से आगे देखते हैं अब अंशकालिक शिक्षिका, जिसमें कि गृह विज्ञान और कला के लिए इक्यावन दशमलव आठ छः, पचास दशमलव चार शून्य ओबीसी के लिए, पचास दशमलव छः तीन एससी कैटेगरी के लिए, वेटिंग वाले के लिए उनचास दशमलव आठ चार, सैंतालीस दशमलव एक पाँच ओबीसी के लिए और सैंतालीस दशमलव तीन सात एससी कैटेगरी के लिए आई हुई है कट ऑफ। कंप्यूटर शिक्षिका के लिए देखिए उनचास दशमलव आठ दो जनरल कैटेगरी की बात हो रही है, ओबीसी के लिए पैंतालीस दशमलव सात सात, चालीस दशमलव छः पाँच एससी कैटेगरी के लिए, छियालीस दशमलव चार चार सामान्य वर्ग, सैंतीस दशमलव शून्य तीन जो है ओबीसी वर्ग के लिए है। इसी तरह से अगर हम लोग आगे बढ़ें, स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा की बात करें तो इक्यावन दशमलव चार दो ओबीसी वर्ग और पचास दशमलव दो ए ओबीसी वर्ग के लिए है। उर्दू शिक्षिका के लिए पचास दशमलव नौ शून्य, पचास दशमलव चार छः ओबीसी वर्ग, बयालीस दशमलव जीरो एक एससी कैटेगरी और सामान्य वर्ग के लिए छियालीस दशमलव छः पाँच वेटिंग और बयालीस दशमलव जीरो सात ओबीसी के लिए वेटिंग। अब देखिए <clears throat> सॉरी फॉर दैट, अब देखिए यहाँ पे इन्होंने बता रखा है आना कब है, चार सितंबर को आपको हर हाल में पहुँचना है सुबह ग्यारह बजे। विकास भवन गोंडा की ये जो है रिक्रूटमेंट आ चुकी है। देखिए क्या क्या लेकर आना है, सारे सर्टिफिकेट को ओरिजिनल दो सेट में फोटोकॉपी और चार नए फोटोग्राफ लेकर जरूर जाएं। चार नए फोटोग्राफ को जो है पासपोर्ट साइज की जरूर खिंचाकर आप यहाँ पे पहुँचे। आधार कार्ड या फिर आधार कार्ड अगर आपका नहीं हो तो पैन कार्ड से भी काम चलेगा, कोई भी वोटर कार्ड भी आप लेकर यहाँ पे जा सकते हो। तो कुल जमा बात यह है कि चार नए जो सत्रह कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय से हैं वहाँ से ये रिक्रूटमेंट की जो मेरिट लिस्ट है या रिजल्ट है जो समझो आप आ चुकी है। पहुंचना का है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी गोंडा में। आगे और भी जगहों से जैसे ही काउंसलिंग या फिर रिजल्ट की डेट आती है आपको बताई जाएगी, सूचना दी जाएगी। बाय द वे नीचे कमेंट करके आपको जय हिंद जरूर लिखना है ताकि हमारा मोराल बूस्ट हो और हम लोग आगे बढ़ सकें। Thank you so much for watching this video. Please like share subscribe.